तो दोस्तों realme GT Neo 6 SE 5G officially China में लॉन्च हो गया है बीस हज़ार रेंज के अंदर। और भाई ये वाला फ़ोन इतना ज़्यादा फास्ट है ना, मतलब अब बीस हज़ार रेंज के अंदर इंडिया में रिसेंटली जितने भी फ़ोन लॉन्च हुआ है उन सभी से ये वाला फ़ोन आगे है। चाहे आप बात करो कैमरे के मामले में, बैटरी के मामले में, डिस्प्ले के मामले में और परफॉर्मेंस के मामले में, हर तरफ से ये वाला फ़ोन आगे है। और वैसे भी रियलमी का जी टी सीरीज़ काफ़ी अच्छा होता है। वैसे फ़ोन का डिजाइन जैसे कि आप देख रहे हैं, बैक साइड में डुअल रियर कैमरा दिख रहा है, फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी लेंस है इसमें ओ I S के साथ, और इसमें सोनी का I M X eight hundred eighty two का सेंसर दिया गया है साथ में, और एक आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस देखने को मिल जाता है। सेल्फी के लिए दोस्तों इसमें आपको 32 मेगापिक्सल का एक पांच में फ्रंट सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा। तो ये साफ साफ क्लियर हो जाता है कि ये वाला फोन कैमरा के मामले में भी काफी जबरदस्त होने वाला है। बाकी डिस्प्ले के बारे में बात किया जाए तो भाई इसमें 6.78 इंच का 1.4 के OLED 120 refresh rate का डिस्प्ले होगा। डिस्प्ले प्रोटेक्शन के लिए गोरिल्ला ग्लास विक्टर 2 का यूज किया गया है और डिस्प्ले ब्राइटनेस 16 निट्स का है, तो डिस्प्ले काफी जबरदस्त होगा और इसमें थ्री डी कर्व डिस्प्ले हो सकता है। वैसे फोटो में तो दिख रहा है कि ये कर्व है, बाकी आगे पता नहीं, लेकिन अगर इस फोन का परफॉर्मेंस के बारे में बात किया जाए तो भाई ये जरूर पता है कि इसमें आपको Qualcomm Snapdragon 7 plus Gen 3 का चिपसेट मिलेगा, L P D D R five X eight G B RAM के साथ और U F S three point one का स्टोरेज होगा दो सौ छप्पन जी बी वाला। तो इसमें लेटेस्ट रैम रोम मिल जाता है और इसमें एड्रीनो 732 का जी पी यू भी है और ये वाला फ़ोन एंड्रॉइड 14 पर रन करेगा। उसी के साथ साथ अगर बैटरी के बारे में बात किया जाए तो भाई इसमें साढ़े पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है और ये हंड्रेड वाट का चार्जिंग को सपोर्ट करता है। मतलब ऐसे नॉर्मली साढ़े पाँच हज़ार एम एच का बैटरी और एक सौ मतलब हंड्रेड वाट का चार्जिंग ऐसे बीस हज़ार रेंज के अंदर देखने को नहीं मिलता है। बट अगर मिल भी जाता है तो उसमें कैमरा अच्छा नहीं होता है, रैम रोम अच्छा नहीं होता है, डिस्प्ले अच्छा नहीं होता है, ऐसा होता है। लेकिन इस फोन में ना वाईफाई 6 भी है और ये डस्ट एंड वाटर रेजिस्टेंट भी है, क्योंकि इसमें I P sixty five का रेटिंग भी है, dual stereo speaker, I R blaster जैसे कुछ फीचर्स भी मिल जाता है। सो ओवरऑल देखा जाए तो एक पावरफुल पैकेज वाला फोन है। अब देखना ये है कि ये पैकेज इंडिया में कब आता है। अब जब चाइना में लॉन्च हो गया है तो जल्दी से इंडिया में भी आ जाएगा। अब जैसे आएगा मैं तो आप लोगों को अपडेट कर ही दूंगा, बट आप लोग मुझे कमेंट में बताइए कि ये वाला फोन जब इंडिया में आएगा तो इसका प्राइस क्या हो सकता है, क्योंकि इस प्राइस रेंज के अंदर तो मुझे नहीं लगता भाई इंडिया में लॉन्च होगा। बाकी यार आप अगर अभी तक वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक और इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके, करके, करके रखिए भाई।